लॉ पब्लिकेशन दिल्ली में वो सर्विस करते थे, चंद्रभूषण देवगम, वो एडवोकेट रहे। सीएनटी के बारे में समझ उनको था और उस उस दरमियान STAN SWAMY जो आज हमारे बीच में नहीं है, उनके पास भी जाकर के हम लोग काफ़ी स्टडी किया Bagaicha में। हम लोग ने देखा कि विशेषकर हो क्षेत्र में जो Kitchen होता है वो हो लोगों का एक मंदिर है। हो लोगों का मंदिर है वो Kitchen, जहां वो लोग खाना पकाता है और वहां दूसरे को, उस घर के परिवार के जो लोग हैं उसके अलावा दूसरे कोई को Kitchen में घुसने नहीं दिया जाता है। इसलिए नहीं दिया जाता है कि उन लोगों का मानना है, समुदाय का मानना है, आदिवासी समाज का मानना है कि उसी Kitchen में उनके पूर्वजों का आत्मा बसता है। इसलिए जब भी नया बहू को लाया जाता है तो सबसे पहले वो Kitchen में ही उसको लेके जाता है और परिचय करवाता है उनका पूर्वजों से, पूर्वजों का आत्मा से पूर्व-, अ, अ, परिचय करवाता है कि ये नहीं, नई नई हम लोगों का गांव का घर का सदस्य बनी है, इसको आप लोग किसी तरह का हानि आज के बाद नहीं पहुंचाओगे। अगर वो बारला परिवार की है तो आज के बाद ये जो महिला लड़की आई है वो बारला परिवार की सदस्य हो गई है, इसलिए आप लोग जो है इसको किसी तरह का परेशानी नहीं करोगे। उसी तरह जब बच्चा पैदा हो लेता है तो सबसे पहले Kitchen में लेके जाता है और वहाँ के जो पूर्वज लोग हैं उनसे परिचय करवाता है कि ये जो है नया हम लोग का परिवार का सदस्य है, इसको किसी तरह का परेशानी आप लोग नहीं करेंगे। तो आदिवासी समाज का, अ, एक पवित्र स्थान जो या हम मंदिर बोल सकते हैं, मस्जिद बोल सकते हैं, गिरजाघर बोल सकते हैं, पूजा स्थल बोल सकते हैं, वो Kitchen ही है। सीएनटी एक्ट का 50 का 7 में बोलता है कि किसी भी धार्मिक स्थल को आप किसी भी पर, कारण के लिए, आ, उसको अधिग्रहण नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में तो हम लोग का हर गांव का हर घर मंदिर और मस्जिद है। ऐसे में हमारा गांव को आप उद्योग स्थापना के लिए कैसे, अ, आप अधिग्रहण करेंगे? उसको हम लोगों ने बेस बनाया और लड़ाई को लड़ा।